Hello friends, welcome back my YouTube channel Techy_Guru_G. तो आज का हमारा टॉपिक है how to create a interface on Juniper device. So सबसे पहले हम ये जान लेते हैं AE होता क्या है। AE होता है हमारा एग्रीगेटेड ethernet. सो यह एक Bundle इंटरफेस होता है, जैसे आपका सिस्को में ethernet चैनल होता है, पोर्ट चैनल होता है, अरूबा में लैग, नोकिया में लैग, तो वैसे ही हम जूनिपर में Bundle इंटरफेस को AE इंटरफेस बोलते हैं। सो, आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर भी जरूर कीजिए। तो let's start. By default Juniper में जो हमारे एग्रीगेटेड Bundle इंटरफेसेस होते हैं ये अनेबल नहीं होते, तो हमें इसके लिए कमांड चलानी पड़ती है set chassis, set chassis aggregated device count ethernet device count. Device count का मतलब है कि आपको कितने इंटरफेसेस चाहिए, जैसे आपको एक चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए, चार चाहिए, वो अपने आप अपने हिसाब से जितने आपको इंटरफेस चाहिए अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कर सकते हैं। जैसे अभी मेरी रिक्वायरमेंट ओनली वन इंटरफेस की है, तो मैं इसको commit कर देता हूँ। और अभी मैं जो मैंने इंटरफेस बनाया है AE इंटरफेस, अभी मैं इस पे कोई आईपी एड्रेस दे देता हूँ। अभी मैं जो मेरा ethernet एग्रीगेटेड ethernet इंटरफेस है, ठीक है, AE इंटरफेस है, अभी मैं उसके अंदर फिजिकल लिंक जो है वो ऐड करता हूँ। तो उसके लिए कमांड चलेगी सेट इंटरफेस, इंटरफेस नंबर, जो भी आपका फिजिकल इंटरफेस है, ठीक है, गीगा, गीगा ethernet ऑप्शन, और उसके बाद एट जीरो डॉट थ्री ए डी और जो भी मेरा Bundle फेस का नंबर है सेम, और मैं यहाँ पर भी जो मेरा दूसरा लिंक है उसको भी कर देता हूँ। तो मैं अभी इसको कम अभी चेक कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या कमांड चलाई है, तो आप उसके थ्रू देख सकते हैं। ए इंटरफेस क्रिएट किया है और ए इंटरफेस पे मैंने आईपी एड्रेस दिया है, और जो मेरे दो फिजिकल लिंक थे मैंने उनको एज ए Bundle में as a child interface create किया, बनाया है, ऐड किया है। तो आइए वेरीफाई करते हैं कि यही इंटरफेस हमारा क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है। सो उसके लिए हम कमांड चलाएंगे So interface A E zero test तो आप देख सकते हैं कि मेरा ए इंटरफेस बन चुका है और वो अब भी है और उस पर आईपी एड्रेस भी असाइन है। सो, ऐसे हम वेरीफाई कर लेते हैं कि इस इंटरफेस में हमारे कौन कौन से चाइल्ड इंटरफेसेस ऐड हैं। जैसे मैं कर लेता हूँ मैच ए ज़ीरो तो आप देख सकते हैं मेरा जी ई ज़ीरो वन और ज़ीरो ज़ीरो वन मेरा दोनों इंटरफेस मेरा ए ई का पार्ट है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much guys.